गाइस ये वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा सजेशन लेना चाहता हूं। मैं सोच रहा हूं कि अपने चैनल के ऊपर मैं डेली बेसिस के ऊपर टेक न्यूज डालूं और आपको मतलब देखना पसंद है कि नहीं टेक न्यूज, मतलब आप चाहते हो कि नहीं कि मैं चैनल के ऊपर डेली बेसिस पर टेक न्यूज डालूं, मुझे कमेंट करके जरूर से बताना। और इससे रिलेटेड गाइस मैं पोल भी डाल दूंगा और उसमें भी हो सके तो आप वोट करने की जरूर से कोशिश करना, क्योंकि जब ज्यादा से ज्यादा इंशाल्लाह कमेंट्स आएंगे, ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट आएगा आपकी तरफ से, तो इंशाल्लाह डेली बेसिस के ऊपर मैं टेक न्यूज अपने चैनल के ऊपर अपलोड करूंगा। बहुत मजा आएगा, काफी अलग अलग जो है ना न्यूज मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और यहाँ पर हम बात करने वाले हैं वन प्लस से रिलेटेड। जी हाँ, अब वन प्लस का कोई भी जब फ्लैगशिप डिवाइस लॉन्च होता है तो उसमें हमें मालूम है कम से कम तीन जो है ना डिवाइसेस पूरी सीरीज में लॉन्च होते हैं, जिसमें से एक तो बेस मॉडल होता है और उसके बाद में एक प्रो मॉडल होता है और दूसरा इसमें एक टी वाला मॉडल होता है। अब यहाँ पर गाइस थोड़े टाइम पहले एक न्यूज आई जहां पर कंपनी ने सीधा बेस मॉडल को उड़ा दिया, मतलब प्रो मॉडल रखा और टी मॉडल रखा, उससे पहले टी मॉडल नहीं था। अब रिसेंट दोस्तों न्यूज आ रही है यहाँ पर जबरदस्त, और वो वन प्लस यूजर्स के लिए अच्छी भी हो सकती है, नहीं भी हो सकती है। मेरे हिसाब से तो भाई एकदम बेकारी न्यूज है ये। वैसे क्या है वो पूरी न्यूज मैं आपको शेयर करने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशंस को ऑल पर रखो। अब यहाँ पर गाइस वन प्लस की तरफ से ऑफिशियली कंफर्म्ड हो चुका है कि वन प्लस के कोई भी डिवाइस में, मतलब जो वन प्लस फ्लैगशिप सीरीज के डिवाइसेस लॉन्च करता है उसमें प्रो मॉडल नहीं आएगा। जी हाँ, मतलब एक बेस मॉडल आ जाएगा और उसके बाद में प्रो मॉडल नहीं आएगा। और इसी के साथ में, इसी के कंटिन्यूएशन में एंड्रॉइड अथॉरिटी से भी एक न्यूज है जहां पर one plus T model launch नहीं करेगा। तो अब यहाँ पर इन शॉर्ट न्यूज ये है कि वन प्लस की सीरीज अगर आपको चाहिए नई फ्लैगशिप सीरीज, तो आपको सिर्फ वो एक ही मॉडल देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पर आपको प्रो मॉडल नहीं मिलेगा, साथ ही में आपको टी मॉडल नहीं मिलेगा। तो दो डिवाइसेस जो है ना जगह पर वो कट गए। यहाँ पर गाइस मेरे हिसाब से दो मेजर इश्यूज जो है ना वो यूजर्स को आ सकते हैं। जी हाँ, सबसे पहली चीज है कंपैटिबिलिटी। कंपैटिबिलिटी यहाँ पर इशू ये आ सकता है क्योंकि एक सीरीज में अगर कंपनी ऑब्वियसली तीन से ज्यादा या तीन डिवाइसेस देती है तो यहाँ पर यूजर्स के पास में एक ऑप्शन रहता है कि हाँ भी अगर वो एकदम हाई वेरिएंट नहीं ले सकता तो उसके बाद में लो वेरिएंट ले लेता है, मतलब वही सीरीज में एटलीस्ट ये कहलाता है कि भाई वही सीरीज का डिवाइस हमने परचेज किया है। थोड़े बहुत फीचर्स कम रहते हैं, लेकिन यहाँ पर ऑब्वियसली जो उसकी ड्यूरेबिलिटी रहती है वो वो सीरीज से रिलेटेड रहती है, तो काफी जबरदस्त फोन रहता है। अब जैसे कि इमेजिन करो अगर सैमसंग अपनी एस सीरीज को लॉन्च कर रहा है, लेकिन वहां पर वो बेस मॉडल्स दोनों लॉन्च नहीं करेगा और सीधा अल्ट्रा मॉडल लॉन्च करेगा, तो मतलब कितनी चलने वाली है उसकी सीरीज। वहीं पर अगर आप एप्पल को इमेजिन करो कि एप्पल जो है ना तीन से चार मॉडल्स कभी कभार लॉन्च करता है, जिसमें से खाली अगर प्रो मॉडल लॉन्च करेगा तो फिर वो कैसी चलने वाली है सीरीज। ऑब्वियसली मतलब पब्लिक उसको परचेस करेगी, लेकिन यहाँ पर एप्पल के जो यूजर्स है, सैमसंग के जो यूजर्स है, वो ऑटोमेटिकली कट हो जाएंगे। तो ये जो है ना चीज मेरे को तुम बेकार लगी, क्योंकि यहाँ पर कंपैटिबिलिटी फिर वन प्लस में आपको ऑब्वियसली काफी जबरदस्त इश्यू आ जाएगा। दूसरी चीज दोस्तों यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी का है। अब यहाँ पर सीन ये हो रहा है कि जब भी वन प्लस ये डिवाइस लॉन्च करता है या कोई भी सीरीज जब वन प्लस की तरफ से लॉन्च होती है तो उसका प्राइस ये समझ लो आप फिफ्टी थाउजेंड से लेके सेवेंटी थाउजेंड तक होता है। अब ये जो मैं आपको फिफ्टी टू सेवेंटी थाउजेंड या आप एटी थाउजेंड में पकड़ लो, मैं आपको बोल रहा हूँ ये पूरी सीरीज में रहता है। मतलब उसकी कोई भी सीरीज लॉन्च हो रही है तो उसमें डिवाइसेस रहेंगे, वो मिनिमम या तो फिफ्टी थाउजेंड रहेगा, मैक्सिमम या तो एटी थाउजेंड रहेगा। अब यहाँ पर गाइस यूजर के पास में सिर्फ एक ही चॉइस बचती है। जी हाँ, क्योंकि जब ये अपडेट आया है कि प्रो मॉडल और टी मॉडल्स नहीं रहेंगे तो सिर्फ एक ही चॉइस बचती है। जब भी डिवाइस नया लॉन्च होगा तो ऑब्वियसली वो एटी थाउजेंड के करीब लॉन्च होता है, तो आपको भी एटी थाउजेंड ही एक्सपेंस करना है। अगर आप एटी थाउजेंड एक्सपेंस नहीं करते तो फिर आपको मिड रेंज जो है ना डिवाइसेस में जाना है। अब यहाँ पर गाइस वन प्लस जो है ये मिड रेंज को बहुत ज्यादा टारगेट कर रही है। मतलब वन प्लस को ऐसा लग रहा है कि हमारे पास में सिर्फ नॉर्ड सीरीज है, बस हमको अगर कमाना है तो सिर्फ नॉर्ड सीरीज से कमाना है। यहाँ पर जनरली कंपनीज को ऑब्वियसली यूजर्स को देखना चाहिए कि भाई यूजर बेस क्या है। मतलब स्टार्टिंग से वन प्लस का यही रोल रहा है कि वो फ्लैगशिप फोन जो है ना काफी अच्छे लॉन्च करते हैं, लेकिन उसके बाद में फिर कंपनी नॉर्ड सीरीज में गई, नॉर्ड फोन अच्छा तो ऑब्वियसली, लेकिन उसके बाद में फिर जो दूसरे फोन निकाले ना वो मिजरेबली फ्लॉप हो गए नॉर्ड। अब यहाँ पर स्टार्टिंग से और अब तक ही वन प्लस के जो फ्लैगशिप फोन है वो ही काफी अच्छे ले। अब इसमें भी अगर कंपनी फोन्स को कट डाउन कर देगी, मॉडल्स को कट डाउन कर देगी तो कुछ मतलब नहीं बनता, क्योंकि यहाँ पर देखिए खाली मैं स्पेसिफिकेशंस की बात नहीं कर रहा हूँ या खाली नाम नहीं है, क्योंकि कंपनी ने क्या करा एक ही मॉडल में काफी जबरदस्त स्पेसिफिकेशंस दे दिए। अब यहाँ पर बेस मॉडल की और दूसरे मॉडल की बात ही नहीं आती है, जबकि कंपनी को कुछ ना कुछ डिफरेंशिएट करते रहना चाहिए। अब यहाँ पर अगर आप सैमसंग या एप्पल को भी देखोगे तो ऑब्वियसली वो कुछ ना कुछ स्पेसिफिकेशंस को लेके डिफरेंशिएट करते हैं अपने बेस मॉडल को लेके, मिड मॉडल को लेके, प्रीमियम मॉडल को लेके। मतलब या तो डिस्प्ले कम बड़ा दे देंगे या तो बैटरी कम थोड़ी दे देंगे। तो उसी सीरीज में ऑब्वियसली काफी सारे यूजर्स के पास में चॉइसेस होती है, तो यहाँ पर ऑब्वियसली आपको चॉइस नहीं मिलने वाली। यहाँ पर अगर आप सोच रहे हो कि भाई वन प्लस की इलेवन सीरीज में इलेवन टी आएगा या तो फिर इलेवन प्रो आएगा, नहीं आने वाला है। मतलब इलेवन की सीरीज में ही नहीं बल्कि आपको ट्वेल्व, थर्टीन जो भी सीरीज आने वाली रहेगी उसमें जो है ना कंपनी प्रो मॉडल्स नहीं निकालेगी। अब तक तो यही न्यूज है, बाकी ऑब्वियसली डिपेंड करता है आपके ऊपर आपको कौन से डिवाइस के लिए जाना चाहिए। अब यहाँ पर आपके पास में फ्लैगशिप सीरीज में अगर आप जाओगे तो सिर्फ आपको एक ही ऑप्शन बनता है वन प्लस इलेवन, उसके अलावा कोई दूसरा ऑप्शन आपके पास बनता नहीं है। या तो फिर इसके one plus Nord C E two five G या जो मिड रेंज के फोन है वहां पर आप जा सकते हो। वैसे गाइस मेरे हिसाब से ये जो स्टेप, ये जो मूव कंपनी ने लिया है वो एकदम बेकार मूव है। यहाँ पर कंपनी को ऑलरेडी यूजर्स को चॉइसेस देनी चाहिए अपनी पर्टिकुलर फ्लैगशिप सीरीज के लिए जो काफी टाइम से फेमस है। आप पर अगर आप यूजर को चॉइस नहीं देते तो मेरे हिसाब से वो एकदम बेकार चीज है, नहीं, नहीं चलना चाहिए। आपके हिसाब से दोस्तों कितना सही है कितना गलत है मुझे जरूर से बताना कमेंट्स कॉलम में प्लीज। और आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो प्लीज। वहां पर भी जो है ना दोस्तों मैं अच्छे अच्छे वीडियोस डालता रहता हूँ, रील्स में मतलब अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन देता रहता हूँ। चलिए दोस्तों इंशाल्लाह मैं मिलता हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में, लेकिन वोटिंग करना मत भूलना और हाँ टेक न्यूज से रिलेटेड कमेंट करना मत भूलना। जय हिंद।